नमस्कार दोस्तों, CA foundation का जो Business law का पेपर है उसके सजेस्टेड आंसर्स और वो सब तो आपने देखे होंगे, और आपने एक पैटर्न भी नोटिस किया होगा कि क्वेश्चन इसी, मतलब जो पेपर है उसका पैटर्न ये है। तो तीन चार एग्जाम के डेटा को मैंने एनालाइज किया है। वैसे आगे भी यही पैटर्न था, बट सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए चार एग्जाम के डेटा को हम एनालाइज कर रहे हैं और पेपर का पैटर्न क्या होगा वो हम डिस्कस कर रहे हैं। फाइन। तो बेसिकली, और इससे एक आध स्ट्रेटजी भी हमको मिलेगी कि जब हम रिवाइज कर रहे हैं तो कौन सी चीज हमको ध्यान में रखनी है। सिक्सटी मार्क्स का आपका पेपर होता है, छह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये छह क्वेश्चंस में से आपका क्वेश्चन वन कंपलसरी होता है, क्वेश्चन वन इज कंपलसरी, और बाकी पांच में से एनी फोर, ऐसा करके पांच क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। और हर एक क्वेश्चन बारह मार्क का होता है। हाँ, एक डायरेक्ट बारह मार्क का क्वेश्चन नहीं होता है, बट उसको सब सेक्शन वगैरह में डिवाइड करके। तो क्वेश्चन वन इज कंपलसरी और बाकी पांच में से एनी फोर, ऐसा करके आपको टोटल पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं बारह बारह मार्क्स के। इस तरह से आपका सिक्सटी मार्क्स का वेटेज बनता है Business law का। नाउ किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं, चार एग्जाम का डेटा लिया है, मई 22, दिसंबर 21, जुलाई 21 एंड नवंबर 20। पहले तीन क्वेश्चन, क्वेश्चन वन के अंदर तीन सबसेक्शन पूछे जाएंगे आपको, सब क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और नॉर्मली ये फोर मार्क्स ईच होते हैं, और ये तीन क्वेश्चन मिला के बारह मार्क्स बन जाते हैं। अब ये तीन क्वेश्चन का पैटर्न देखेंगे तो चारों एग्जाम में, हर एक एग्जाम में सिमिलर ही है, वैसे पूरे पेपर का पैटर्न सिमिलर है। तो तीन क्वेश्चन किस तरह से होंगे, क्वेश्चन वन ए, बी और सी कैसे होंगे। तो वन ए हमेशा लास्ट चार एग्जाम में देखा गया है, इंडियन contract एक्ट, आईसीए का मतलब है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, पी का मतलब है यहाँ पे प्रैक्टिकल, तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। वन बी कंपनीज एक्ट का प्रैक्टिकल होगा, वन बी जो है वो सीए मतलब कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट का प्रैक्टिकल होगा। और वन सी सोगा का, सेल ऑफ गुड्स एक्ट का डिस्क्रिप्टिव होगा। तो चारों पेपर में आप देखेंगे, लास्ट चारों पेपर में ये कॉमन पैटर्न है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का प्रैक्टिकल, फिर कंपनीज एक्ट का प्रैक्टिकल और फिर सोगा का डिस्क्रिप्टिव, ठीक है। तो that is your question one A B C, ठीक है।
क्वेश्चन टू में सिक्स मार्क्स का नॉर्मली एक क्वेश्चन होता है। टू में दो पार्ट बढ़ेंगे, two A and two B, तो छह छह मार्क्स के करके बारह मार्क्स हो जाएंगे। और इसमें भी कोई पैटर्न में चेंज नहीं आया है चारों एग्जाम के अंदर। इंडियन contract एक्ट का डिस्क्रिप्टिव चारों एग्जाम में आप देख सकते हैं। इंडियन contract एक्ट का डी का मतलब है डिस्क्रिप्टिव, और two B LLP limited liability partnership का डिस्क्रिप्टिव फिक्स ही है ये चारों एग्जाम में। थ्री में थोड़ा बहुत चेंजेस आए हैं, वो कभी इंडियन contract एक्ट का ले लेते हैं, कभी इंडियन पार्टनरशिप का ले लेते हैं। ज्यादातर एग्जाम में इसमें भी थ्री ए और बी ही दो ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं छह मार्क्स के। बट एक एग्जाम में नवंबर ट्वेंटी के एग्जाम में ऐसा किया था कि थ्री ए बी सी ऐसा करके तीन पूछ लिए थे। तो बाकी अभी का पैटर्न, रीसेंट पैटर्न यही है, ए और बी छह छह मार्क्स के, कोई छह मार्क का, कोई ऐसा भी होता है सात मार्क और पांच मार्क का, ऐसे करके बारह मार्क्स। तो बारह मार्क्स का कॉम्बिनेशन बनाएंगे, छह छह मार्क्स, सात या पांच, ऐसा करके बनाएंगे, ठीक है। इसमें देखेंगे आप चार में से तीन एग्जाम में थ्री ए जो है वो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट का डिस्क्रिप्टिव है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट का डिस्क्रिप्टिव पेपर है, क्वेश्चन है। एक ही बार थ्री ए में पूछा हुआ था सोगा का practical, sale of goods act का प्रैक्टिकल, ठीक है। और थ्री बी आप देखेंगे लास्ट तीनों एग्जाम के अंदर, लास्ट तीनों ही एग्जाम के अंदर इंडियन contract एक्ट का प्रैक्टिकल, ठीक है। थोड़ा बहुत अलग जो हुआ था वो नवंबर ट्वेंटी के एग्जाम में हुआ था, बाकी ये कॉमन पैटर्न चली आ रही है। फोर ए और four B again four question four में भी सिक्स मार्क्स के दोनों होंगे, सिक्स मार्क्स या सात या पांच, ऐसा करके ब्रेकअप होगा। फोर ए चारों एग्जाम में आप देख सकते हैं सोगा का डिस्क्रिप्टिव। फोर बी अब चारों एग्जाम में देख सकते हैं, फिक्स ही है इंडियन पार्टनरशिप एक्ट का प्रैक्टिकल, ठीक है। Five A and B, five A और बी में आपको वैसे पूरे तीन एग्जाम के अंदर, चार में से तीन एग्जाम के अंदर सोगा का प्रैक्टिकल था, सिर्फ लास्ट एग्जामिनेशन मई ट्वेंटी टू के अंदर उसमें थोड़ा चेंज कर दिया उन्होंने। अगेन ये जो है पैटर्न है, कहीं पे भी सीए इंस्टीट्यूट ने ऐसा कहीं हमको वादा नहीं किया है कि आपको ऐसा ही पेपर का पैटर्न आएगा। They may change the pattern, ये तो हम थोड़ा एनालाइज कर रहे हैं कि कौन से क्वेश्चन कहाँ पे हो सकते हैं, ठीक है। तो लास्ट पेपर में उन्होंने इंडियन contract एक्ट का प्रैक्टिकल पूछ लिया, बाकी फाइव ए हमेशा सोगा का प्रैक्टिकल होता था। और फाइव बी में कोई चेंज नहीं है चारों एग्जाम के अंदर, कंपनीज एक्ट का डिस्क्रिप्टिव पूछा जा रहा है, सी ए डी का मतलब है कंपनीज एक्ट का डिस्क्रिप्टिव।
सिक्स ए में भी कोई चेंज नहीं, अगेन सिक्स क्वेश्चन सिक्स में तीन पार्ट होंगे आपके ए बी सी। अब इसमें फिक्स नहीं है कि चार मार्क्स का ही हो हर एक पार्ट, कोई ऐसा होता है पांच चार और तीन ऐसा करके पांच चार और तीन करके बारह मार्क्स कर देते हैं, कभी चार चार मार्क्स कर देते हैं, ऐसा करके बारह मार्क्स का कॉम्बिनेशन बिठाएंगे। तो सिक्स ए में आपका फिक्स ही है इंडियन contract acts का descriptive, you can see. Six B में भी आपका फिक्स ही है कि इंडियन पार्टनरशिप का डिस्क्रिप्टिव होगा, और सिक्स सी में आपका कंपनीज एक्ट होगा, वो फिक्स है, कंपनीज एक्ट फिक्स है। बट कंपनीज एक्ट में वैसे तो प्रैक्टिकल पूछा जाता है, बट एक बार उन्होंने जुलाई 21 में डिस्क्रिप्टिव पूछ लिया था, बाकी कंपनीज एक्ट का प्रैक्टिकल। तो इस तरह का पैटर्न है, मोर और लेस सेम पैटर्न है, आप देखेंगे हर एक एग्जाम के अंदर रिपीटेशन हो रहा है। अब यहां सबसे महत्व की बात हम क्या ध्यान में रखेंगे कि बहुत बार हमें होता है कि कुछ क्या हम ऑप्शन में छोड़ सकते हैं। देखिए CA के एग्जाम में जनरली कुछ भी ऑप्शन में नहीं छोड़ना चाहिए, बट अगर आपके पास समय कम पड़ जाए, रीडिंग करते समय आप रिवाइज कर रहे हैं तब समय कम पड़ जाए, तो आपकी प्रायोरिटी में सबसे लास्ट लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप होना चाहिए। एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन टू बी में ही पूछा जाता है वो। तो अगर आप एक क्वेश्चन ऑप्शन में छोड़ रहे हैं तो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप ऐसा चैप्टर है जो ऑप्शन में निकल सकता है, ठीक है। अगेन ये हम पैटर्न को एनालाइज कर रहे हैं, CA इंस्टीट्यूट ने कहीं पे भी हमको ऐसा नहीं बोला है कि इसको ऑप्शन में आप छोड़ सकते हैं, बट ये हम क्या सिचुएशन समझ रहे हैं कि अगर हम रिवाइज कर रहे हैं और हमारे पास समय कम पड़ता है, और समय कम पड़ता है तो हम क्या, मतलब प्रायोरिटी ऑर्डर क्या होना चाहिए, तो प्रायोरिटी ऑर्डर में हम लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप को सबसे लास्ट रखेंगे, ऐसा हम कर सकते हैं और उसको छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये प्लानिंग हो सकता है, but see again as I am saying के, अ, CA इंस्टीट्यूट है वो मजाक में अगर कुछ, अ, दो तीन क्वेश्चन भी लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के पूछ लें तो वो रिस्क रहेगा ही हमेशा। तो कोशिश तो यही करनी है कि पूरा सिलेबस रिवाइज करके जाएं, बट जब हमारे पास समय नहीं है तो हमें थोड़ा एनालाइज करके डिसीजन लेना होता है, उस हिसाब से हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अब टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन मैं थोड़ा सा आपको एक ब्रीफ दे दूं कि ये सब, सब क्वेश्चंस को मिला के नॉर्मली 14 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्वेश्चन 1 का एबीसी, क्वेश्चन 2 का, इस तरह से 14 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सिर्फ एक बार 15 क्वेश्चन पूछे गए। अब ज्यादातर ऐसा ही हुआ है कि इंडियन contract acts में से 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
दो प्रैक्टिकल, दो थियोरी, दो डिस्क्रिप्टिव, ठीक है। तो चार क्वेश्चन का उनका पैटर्न चला रहा है। सिर्फ लास्ट एग्जामिनेशन के एक प्रैक्टिकल ज्यादा पूछ लिया तो पाँच क्वेश्चन इंडियन contract एक्ट के थे, ठीक है। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में से जनरली ऐसा होता है कि तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, और नॉर्मली एक प्रैक्टिकल और दो थ्योरी। बट एक एग्जाम में ऐसा हुआ था कि दो क्वेश्चन ही पूछे थे और नवंबर ट्वेंटी में चार क्वेश्चन पूछ लिए थे, तो थोड़ा बहुत वेरी होता रहता है उसके अंदर। सोगा में भी थोड़ा बहुत वेरी हो रहा है। लास्ट पेपर के अंदर दो थ्योरी पूछे थे, डिस्क्रिप्टिव पूछे थे, प्रैक्टिकल एक भी नहीं था, ठीक है। उसके पहले की एग्जाम में एक प्रैक्टिकल, दो थ्योरी, दो डिस्क्रिप्टिव थे। और you can see July 21 के एग्जाम में दो डिस्क्रिप्टिव और एक प्रैक्ट-, दो प्रैक्टिकल, चार क्वेश्चन पूछ लिए थे। तो इस तरह से थोड़ा वेरी हो रहा है, ठीक है। कंपनीज में भी ऐसा ही है, तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो कंफर्म है कि तीन क्वेश्चन पूछे जाएँगे, बट इसमें आप देख सकते हैं पैटर्न चेंज हो रहा है। कभी तीन क्वेश्चन में ऐसा हो गया कि दो प्रैक्टिकल पूछ लिए, एक डिस्क्रिप्टिव पूछ लिया, कभी ऐसा हो गया कि दो डिस्क्रिप्टिव पूछ लिए, एक प्रैक्टिकल हो गया, तो वो कॉम्बिनेशन चेंज होता रहता है, बट पूछेंगे तीन क्वेश्चन उसमें से। और लिमिटेड लायबिलिटी में से कंफर्म एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं चार एग्जाम से, और वो भी डिस्क्रिप्टिव पूछ रहे हैं, कोई भी प्रकार का प्रैक्टिकल नहीं पूछ रहे हैं उसके अंदर। फाइन, तो इस तरह से हमें ध्यान में रखना है। और आप देखेंगे मोर और लेस जो एनालाइज आप करेंगे तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो है अराउंड, अ, 14 क्वेश्चन में से 6 क्वेश्चन आपको प्रैक्टिकल मिलेंगे, 14 में से 6 क्वेश्चन प्रैक्टिकल मिलेंगे, बाकी 8 क्वेश्चन आपको डिस्क्रिप्टिव मिलेंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन मिलेंगे। फाइन, तो इस प्रकार से आप एनालाइज करके प्लानिंग करें।